स्कूलों में टूटे कोरोना के नियम, ना मास्क ना 2 गज की दूरी, दूसरे ही दिन उड़ी नियमों की धज्जियां।
बच्चों को जो है रूम्स में सोशल डिस्टेंस के साथ बैठाने का जो है वो हिदायत दी गई है और उन्हीं हिदायतों को जो है हम उनकी पालना कर रहे हैं।
ये तोशाम के राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय के प्रिंसिपल हैं, बोले तो सर्वे सर्वा, जिनका हुक्म मानना हर टीचर और शिक्षक की न सिर्फ नैतिक जिम्मेदारी है बल्कि जरूरी भी है। साहब कह रहे हैं कि उनके स्कूल में कोविड नियमों का पालन पूरी तरह से हो रहा है। शायद प्रिंसिपल साहब नहीं जानते कि उनकी पीठ पीछे स्कूल प्रशासन उनको कितनी गंभीरता से ले रहा है। हाथों को खाली कर लीजिए क्योंकि हम आपको उंगलियों पर कुछ गिनवाने वाले हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6। क्या हुआ, अभी उंगलियां बची हैं? रुकिए, आंकड़े को पूरा करवा देते हैं। 7, 8, 9 और ये 10। अभी तो स्कूल खुले महज दूसरा ही दिन है, लेकिन स्कूल के ये योद्धा अपने हथियारों को छोड़ बैठे। सरकार ने सख्त हिदायत दी थी, स्कूल प्रशासन भी बड़ी बड़ी डींगे हाँक रहे थे। पहले दिन तो स्कूल प्रशासन टाइट था, शायद जानता होगा कि मीडिया का कैमरा पहले दिन कहीं से भी आ सकता है, लेकिन ये भूल बैठे थे कि कैमरा दूसरे दिन भी इन पर नजर रखने के लिए आ सकता है। हुआ भी यही। haryana News की टीम जब तोशाम के संस्कृति मॉडल स्कूल और आदर्श सीनियर सेकेंडरी स्कूल पहुंची तो स्कूल प्रशासन की गंभीरता दिख गई। जैसे ही एक क्लास में पहुंचे, देखा कि शिक्षक महोदय बिना मास्क ही बच्चों को पढ़ा रहे थे और शिक्षक की गंभीरता भी देखिए, बच्चों के चेहरे पर भी मास्क नहीं था, न ही सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन थी। हम आगे पहुंचे, दूसरी कक्षा में पहुंचे तो वहां भी शिक्षक महोदय बिना किसी चिंता बगैर मास्क के बच्चों को पढ़ा रहे थे, लेकिन महोदय में इतनी तो शर्म थी कि कैमरा देख अपना मुंह किताब में छिपाने लगे। खैर साहब ने थोड़ी देर कर दी क्योंकि कैमरे ने इन्हें तब तक कैद कर लिया था। कक्षा में बैठे कुछ बच्चे भी बिना मास्क के दिखे। सोशल डिस्टेंसिंग तो बच्चों के बीच बिल्कुल ही नहीं थी। कैमरे ने अगली क्लास की तरफ रुख किया। बच्चों को शिक्षिका महोदया पढ़ा रही थी। कक्षा में गिने चुने बच्चे बैठे थे, लेकिन वो भी बिना मास्क के। कोई रोक टोक नहीं, कोई कुछ कहने वाला ही नहीं। कोई कहे भी तो कैसे, जब टीचर खुद ही नियमों को तोड़ बैठी थी। एक और क्लास का मुआयना किया, यहाँ भी शिक्षिका महोदया बच्चों को पढ़ा रही थी। इनके चेहरे पर भी मास्क नहीं था और सोशल डिस्टेंसिंग के नाम पर तो नियमों की दबाकर टांग तोड़ी जा रही थी। डेस्क पर 2 भी नहीं, 3 बच्चे एक साथ बैठे थे। इसके बाद एक और कक्षा का मुआयना किया गया और वहां भी हालात यही मिले। शिक्षक महोदय बच्चों को बड़ी ही शालीनता से ज्ञान दे रहे थे और उतनी ही शालीनता से कोविड नियमों की धज्जियां भी उड़ा रहे थे। न तो खुद शिक्षक के चेहरे पर मास्क था, न ही किसी बच्चे के चेहरे पर मास्क था। सोशल डिस्टेंसिंग की तो पूछिए ही मत, तस्वीरों में खुद ही देख लीजिए। हम आपको क्या बताएं। खैर इतनी नैतिकता सभी में देखने को मिली कि कैमरा देखते ही सभी ने मास्क लगाने शुरू कर दिए।
कक्षाओं का दौरा किया, सोचा प्रिंसिपल के ऑफिस तक चला जाए, तो वहां भी यही देखने को मिला। कुछ लोग बिना मास्क में बैठे थे, कुछ लोग मास्क चेहरे पर चढ़ा रहे थे, तो प्रिंसिपल साहब को चाय देने वाले ने भी मास्क नहीं पहना था। अब जब प्रिंसिपल ऑफिस का यह नजारा था तो स्कूल के हाल तो यही होने थे। जब प्रिंसिपल से बात की गई तो उन्होंने जो जवाब दिया उसके बाद तो आप भी माथा पकड़कर बैठ जाएंगे।
16 जुलाई 2021 से हमारे स्कूल जो हैं 9th और 12th classes के खोल दिए गए हैं। तो सरकार की तरफ से जो SOP जारी की गई है उसमें सबसे पहली बात यह है कि बच्चों को जब एंट्री करवाई जाती है तो उनका हैंड सैनिटाइज़र से उनके हाथ जो हैं सैनिटाइज करवाए जाते हैं। तो सेकंड, उनका टेम्परेचर जो है वो रीड किया जाता है, टेम्परेचर रीडिंग का काम है। तीसरा, बच्चों को जो है रूम्स में सोशल डिस्टेंस के साथ बैठाने का जो है वो हिदायत दी गई है और उन्हीं हिदायतों को जो है हम उनकी पालना कर रहे हैं।
इन्हें सरकार की तरफ से जारी गाइडलाइंस का तो पता है, लेकिन अपने स्कूल में उनका पालन हो रहा है या नहीं हो रहा ये नहीं पता। खैर, जब प्रिंसिपल से पूछा गया कि बच्चों के बीच सोशल डिस्टेंसिंग क्यों नहीं है, तो साहब कहने लगे कि स्कूल में बच्चे ज्यादा हैं, बेंच कम।
जैसे बच्चे थोड़ी संख्या में, क्योंकि पहले ही कहा गया कि 50% बच्चे जो हैं वो स्कूल में बुलाए जा रहे हैं, लेकिन 50% जो है बच्चों का यहाँ रुझान हमारे स्कूल में एकदम जितने बच्चों को बुलाया जा रहा है उतने उन बच्चों को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आ रहे हैं। और इन बच्चों के लिए रूम्स जो हैं वो खोले गए हैं। डुअल डेस्क जो है उनकी थोड़ी सी हमारे स्कूल में अभी कमी है, उसकी डिमांड की गई है। जैसा सरकार ने भी एक एक डुअल डेस्क जो है एक बच्चे के लिए मुहैया करवाने की जो है वो कोशिश की है, तो वो बेंच अभी आ जाएंगे और जैसे ही वो बेंच हमारे पास आ जाएंगे तो उन बच्चों को अलग अलग जो एक एक बेंच के ऊपर शिफ्ट कर दिया जाएगा। अभी थोड़ी अवेलेबिलिटी हमारे पास जो है डुअल डेस्क की कम है, इसलिए एक बेंच जो है उसके ऊपर दो बैठाने का जो है हम बाध्य हैं थोड़ा।
बात तो ऐसी बोलिए जो कम से कम पचाई जा सके। सिर्फ 9वीं से 12वीं कक्षा के बच्चे ही आ रहे हैं और उन्हें उस स्कूल में जगह नहीं मिल रही जहां कक्षाएं छठी से लगाई जाती है, उसमें भी बच्चे सिर्फ 50% ही आ रहे हैं। खैर, हमारी टीम संस्कृति मॉडल स्कूल से निकलकर और दूसरे स्कूलों में पहुंची। जब स्टाफ रूम और बायोलॉजी लैब में पहुंचे तो देखकर लग ही नहीं रहा था कि कोरोना जैसी बीमारी भी देश में चल रही है। सब बिना मास्क। दूसरे ही दिन स्कूलों में कोरोना नियमों की जमकर धज्जियां उड़ी। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले वक्त में और कैसी तस्वीरें सामने आ सकती है। स्कूल स्टाफ को ना अपनी चिंता है और ना ही बच्चों की, जबकि तीसरी लहर बच्चों के लिए खतरनाक बताई जा रही है। देखना होगा कि शिक्षा विभाग इस मामले में अब क्या कुछ कार्रवाई करता है। haryana news के लिए तोशाम से युद्धवीर सिंह की रिपोर्ट।